बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है आफिया, आप देख रहे हैं Afia's kitchen. आज मेरे किचन में बन रहे हैं zinger burger. तो जी हाँ जनाब, zinger burger की रेसिपी आप लोगों से शेयर करेंगे, बहुत ईजी। तो रेसिपी आप लोगों ने पूरी फॉलो करनी है ताकि कोई भी स्टेप आप लोगों से मिस ना हो। जब आप घर पे zinger burger बनाएं तो आपके भी बन के बहुत मज़ेदार से बर्गर तैयार हो जाएँ। तो चलिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ सबसे पहले हम चिकन को मैरिनेट करेंगे। थाई के पीसेस ले लिए मैंने चिकन के 500 ग्राम, इनको हल्का हल्का सा कूट के फ्लैट कर लिया ताकि इसके रेशे टूट जाएँ। तो अब इसमें शामिल करेंगे वन टीस्पून काली मिर्च का पाउडर, हाफ़ टी स्पून नमक, हाफ़ टी स्पून कुटी का लाल मिर्च, one teaspoon chicken powder, half teaspoon लहसुन का पाउडर, हाफ़ टी स्पून अदरक पेस्ट। साथ ही शामिल कर देंगे one teaspoon mustard paste, one tablespoon soya sauce, one teaspoon white vinegar. ये चले गए इसमें। अब इसको अच्छी तरह मिक्स करेंगे मसालों के साथ और कम से कम आधे घंटे के लिए मैरिनेट करेंगे इसे ढक के फ्रिज में रख के। ये देखिए अब इसे फ्रिज में रख देंगे। अब इसका बर्गर का सॉस तैयार कर लेते हैं। मायोनीस लिया मैंने आधा कप, ये सारा चला गया इसमें। अब शामिल करूँगी इसमें दो खाने के चम्मच भर के चिली गार्लिक सॉस के। ये देखें ये भी चला गया। अच्छी तरह बर्तन को साफ़ करके सारा निकालेंगे। अब इसी के साथ मैं शामिल करूँगी पिसी काली मिर्च एक चौथाई चाय का चम्मच, सफ़ेद सिरका एक चाय का चम्मच, चिली सॉस एक चाय का चम्मच, वन पिंच नमक, मस्टर्ड पेस्ट इसमें डालेंगे वन टीस्पून। ये डाल के अच्छी तरह सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। ये सॉस बहुत मज़े का बनता है, तो अच्छी तरह मिक्स करके एक साइड पे रख देंगे इसको। अब जिंगर के लिए खुश्क चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं। आधा कप लिया मैंने मैदा, आधा कप लिए चावल का आटा। अब इसी के साथ शामिल कर देंगे आधा कप कॉर्नफ्लावर। ये तीनों चीज़ों की क्वांटिटी आप जितनी भी रखें सेम रखेंगे, जिस हिसाब से भी लेंगे एक एक कप या आधा आधा कप सेम ही रखेंगे। साथ ही वन टीस्पून काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे, one teaspoon chicken powder, one pinch के करीब नमक। ये डाल के इनको अच्छी तरह एक दफ़ा मिक्स कर लेंगे। ये देखिए माशाल्लाह कितनी अच्छे से ये मिक्स हो गए हैं। अब मैंने लिए हैं तीन अंडे जिनको बॉल में तोड़ लिया है। अब इसमें शामिल करेंगे आधा कप दूध। अब इसको अच्छी तरह फेंट लेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब जो चिकन मैरिनेट करके रखी थी, सबसे पहले मैदे में कोट करेंगे इसे। एक एक पीसेस को उठाते जाएंगे और अच्छी तरह मैदे में कोट करते जाएंगे। पहले सारी चिकन मैदे में कोट कर लेंगे। आप लोगों ने मेरा चैनल अभी तक subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe करें, बेल आइकन को लाजमी प्रेस किया करें ताकि मेरी न्यू आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। ये देखिए माशाल्लाह कितनी अच्छी सी हमारी सारी चिकन मैदे में कोट हो रही है।
ये सारी करने के बाद अब अंडे में डिप करेंगे इसे तो फिर से मैदे में कोट करते जाएंगे। इसी तरह सारी चिकन को हम तैयार कर लेंगे। ये देखिए आखिरी पीसेस भी मैं अच्छे से कोट करके रख दूँगी इसे। ये हो गया। अब चिकन को फ्राई कर लेंगे। सबसे पहले कढ़ाई चूल्हे के ऊपर रख दिया मैंने, इसमें डालेंगे दो से ढाई कप के करीब ऑयल। मीडियम फ्लेम पे हल्का से इसे गर्म करेंगे, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करेंगे। अब एक एक पीसेस को उठा के इसमें डालते जाएंगे ताकि अच्छे से हमारे zinger तैयार हो जाए। हाई फ्लेम पे इसे फ्राई नहीं करेंगे, मीडियम फ्लेम पे कम से कम आठ मिनट के लिए ढके से फ्राई करेंगे ताकि अच्छे से चिकन हमारे अंदर तक पक जाए। ये देखिए माशाल्लाह से आठ मिनट हो चुके हैं। अब हल्की सी दूसरी साइड से मैं फ्राई कर लेती हूँ। साइड चेंज कर दिए इनकी। टोटल इनकी टाइमिंग आठ मिनट ही है। ये देखिए माशाल्लाह बहुत अच्छी सी जूसी सी हमारी चिकन तैयार हो गई। अब मैं इसे निकाल लेती हूँ। ये देखिए सारी तेल निचोड़ के अच्छे से निकाल लिया। अब दूसरी भी ऐसे ही चिकन डाल देंगे इसे फ्राई होने के लिए। अब बर्गर को तैयार कर लेते हैं। सबसे पहले जो नीचे वाले हिस्से थे बर्गर के, उसको मैंने हल्के से ऑयल के साथ गर्म कर लिया। वन टीस्पून सॉसेस लगा दिए इसके ऊपर। अब थोड़ी सी कटी हुई गोभी है, बंद गोभी इसके ऊपर ये रख देंगे थोड़ी थोड़ी सी। अब इसके ऊपर zinger के पीसेस रखेंगे। मज़ीद सॉस वन वन टीस्पून इसके ऊपर लगा देंगे फिर से। वन टीस्पून के करीब ही केचप लगाएंगे इसके ऊपर। ये देखें ये हो गया। अब ऊपर वाला टॉप वाला हिस्से को भी हल्का सा मैंने गर्म कर लिया था तेल लगा के, तो ये देखें कितने अच्छे से हमारे क्रिस्पी से zinger तैयार हो गए हैं। रेसिपी आप लोगों ने ज़रूर ट्राई करनी है। रेसिपी पसंद आए दोस्तों में, फैमिली में शेयर करें और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपकी रेसिपी कैसे बनी है। देखिए माशाल्लाह कितने मज़ेदार से क्रिस्पी zinger हमारे तैयार हो गए हैं। इसी के साथ मैं आप लोगों से इजाज़त चाहूँगी। मिलेंगे इंशाअल्लाह अगली रेसिपी के साथ। दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।